नमस्कार, जय हिंद। चलिए आर्मी की तरफ से बहुत ही बड़ा अपडेट आया, उसको देखते हैं फटाफट। तो आप क्या करो, join Indian army dot N I C dot in के ऑफिशियल साइट पे जाओ और वहाँ पे होम पेज पे आ जाओ। तो सबसे पहले खुलता है, तो ऐसे नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे जो भी होता है वो अपडेट आता है। तो इसको आप क्या करो, व्यू ऑल पे क्लिक कर दो। चलो व्यू ऑल पे क्लिक कर देते हैं। तो जो भी ऊपर होता है ये तारीख के साथ यहाँ पे आ जाता है। जैसे आज अट्ठाईस तारीख है तो अट्ठाईस तारीख का, सॉरी कल अट्ठाईस तारीख थी, ये रात को डाला हुआ है, तो ये यहाँ पे अपडेट आ गया है। तो जिसने देख लिया अच्छी बात है, जिसने नहीं देखा उसको मैं क्लियर कर देता हूँ कि आर्मी ने क्या डाला है इस पर। तो आर्मी ने लिखा है, इस पर क्लिक करके आप पूरी डिटेल भी देख सकते हो। ओके ओके तो आर्मी ने लिखा है consequent to the implementation of Agnipath scheme for armed force recruitment. ठीक है, तो agnipath स्कीम थी आर्म्ड फोर्स के लिए, उसके लिए बोला गया है all pending process including common entrance exam, जो मतलब रिटन एग्जाम थी, of Indian army recruitment for the previous recruiting years stand cancelled. वाह क्या बात है, क्यों किया है पता नहीं, पर आर्मी का डिसीजन है जो भी है। इनका कहना है कि अब तक जो भी पुरानी सालों में agnipath स्कीम से पहले जो भी पेपर, फिजिकल, मेडिकल जो पेंडिंग था और जो हो चुका था वो सब कुछ कैंसिल हो चुका है। उसको आप एक्सेप्ट करो, वो कैंसिल हो चुका है, ऐसा आर्मी बोल रही है। All eligible candidates are requested to apply for recruitment through Agnipath scheme. इनका कहना है जो भी एलिजिबल है, मतलब साढ़े सत्रह से तेईस साल के बीच में जो भी आते हैं, टेंथ ट्वेल्थ कर रखी है, वो क्या करें, agnipath स्कीम का फॉर्म भरें। और वो कब होगा, आज उनतीस तारीख है, एक जुलाई से स्टार्ट होगा। उसको आप अप्लाई करो ऑफिशियल साइट पे जाके। आर्मी का कहना है कि जो पुराना हो चुका उसको भूल जाइए, अभी नया है agnipath, वही होगा, ना सेंटर ना रिलेशन, जो होगा agnipath होगा। तो ये बार बार पूछना और बताना बंद करिए। आर्मी का कहना अब कैंसिल हो चुका है, उसका कुछ नहीं हो सकता, अब नया प्रोसेस, नई चीज़ है, उसको आप एक्सेप्ट करो और उसके हिसाब से तैयारी करो, ऐसा आर्मी ने बोला है। तो मैं भी यही रिकमेंड करूँगा कि फॉर्म ज़रूर भरना, ऐसे मत कि कोई नहीं भरेगा कोई नहीं भरेगा, ऐसा नहीं होता है। एयरफोर्स का भी यही नहीं बोल रहे थे कि कोई नहीं भरेगा कोई नहीं भरेगा, डेढ़ लाख फॉर्म भर चुके हैं और कम से कम भी तीन चार लाख फॉर्म भरे जाएंगे, पाँच तारीख लास्ट है। तो लोग फॉर्म भरते हैं तो आप रह जाओगे दूसरे के चक्कर में। ठीक है, फॉर्म भरना बहुत इंपॉर्टेंट है, चार साल उसके बाद वापस आओगे तो भी अच्छा है और वहाँ रहोगे तो बहुत अच्छा है।
तो जो आ गया वो आ गया है। अब agnipath अग्निवीर बनोगे उससे, वही एक चीज़ है, उसको एक्सेप्ट करके आप, आप आगे अपनी तैयारी करो। तो फिजिकल की रेगुलर तैयारी करो तो थोड़ा सा फिजिकल आसान होगा। कारण ये है क्योंकि एक तो वैकेंसीज एक साथ बहुत सारी है, दूसरी चीज़ हर साल उनको पिचहत्तर परसेंट बाहर निकालने हैं, पच्चीस परसेंट ही रखने हैं, तो वो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं। पहले के कंपैरिजन में हो सकता है थोड़ा सा physical आसान हो, उन्नीस बीस का फ़र्क होगा, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। मेडिकल वैसा ही होगा, कोई उसमें नहीं होगा। रिटर्न एग्ज़ाम की कोई चिंता नहीं है, हमने जो बुक्स बना रखी है, कोई कोर्स किसी का आंखें फोड़ने का कोई मतलब नहीं है। बुक्स पढ़ो, इक्कीस दिन में फुल सिलेबस और दस दिन में प्रैक्टिस पेपर, तीस दिन का पैकेज है, दो बुक है वो ले लो। अगर आपके पास थोड़ा और टाइम है, जीके जीएस और पढ़ना चाहते हो तो एक उसमें स्पीडी जीके जीएस करके वो ले लो। तीन बुक है एक साथ फ्री में ओरिजिनल, ये चार बुक का किट ले लो। आपके पास इनमें से कोई पहले बुक है तो बहुत अच्छी बात, नहीं है जो नहीं है वो ले लो। सारे ऑप्शंस आपको Amazon Flipkart में मिल जाएगा, सारी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऊपर आई बटन पे बुक्स का रिव्यू है वो डाल देंगे, उसमें आपको पता चल जाएगा बुक्स के अंदर क्या क्या है, तो वो पढ़ो। सुबह शाम physical की तैयारी करो और और अपने मेडिकल तो क्लियर मतलब देखते रहो, सब चीज़ें सही रहे, थोड़ा ध्यान रखो, एक्सीडेंट वक्सीडेंट ना हो जाए, भगवान ना करे ऐसा, ठीक है। बाहर दंगे हो रहे हैं, जो भी हो रहे हैं, आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, लाइफ का सवाल है, ठीक है। ये चीज़ करो और इस पर तैयारी करना स्टार्ट कर दो, यही है। physical होएगा और फिर पेपर होगा। कोई बोल रहा है पेपर पहले होगा, ऐसा नहीं होगा। जो प्रोसेस है सारा पहले जैसा ही है, बस थोड़ी सी चीज़ें चेंज होगी, जैसे चार साल की भर्ती होगी आपकी, ठीक है। Thank you so much, मिलते हैं अगली कोई नोटिफिकेशन कुछ आता है तो ऑफिशियल, ठीक है। तो तब तक के बाय बाय, जय हिंद।